नमस्कार दोस्तों, YouTube channel super 7 से मैं मोहित वैष्णव आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों हम किले पढ़ रहे थे और किलों में दोस्तों हमने सवाई माधोपुर के और जैसलमेर का किला, उसके अलावा जैसलमेर में जो पोखरण का किला पड़ता है वो, और रणथंभौर का किला, रणथंभौर सवाई माधोपुर सवाई माधोपुर में पड़ता है रणथंभौर, वो किला पढ़ लिया और चित्तौड़गढ़ का दुर्ग हम पढ़ चुके हैं। दोस्तों आज हम जो शुरू कर रहे हैं वो बाड़मेर के किले से शुरू कर रहे हैं और बाड़मेर में जो किला मिलता है वो सिवाना का किला मिलता है। और दोस्तों सिवाना में जो सब कुछ हुआ उसमें दो साके हुए, किसने उसको बनवाया, ये सब कुछ देख देखते हैं दोस्तों। और यहाँ पे किस शासक ने आक्रमण किया और शाखा होने का क्या रीजन रहा, तो ये दोस्तों हम पढ़ते हैं। तो आज दोस्तों हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो दोस्त वो है सिवाना का दुर्ग, सिवाना दुर्ग। अब दोस्तों इसका निर्माण किसने करवाया, इसका क्या अन्य नाम मिलता है, ये कहाँ है दोस्तों, पहले तो वो देखते हैं। ये बाड़मेर में है, इसके जो अन्य नाम मिलते हैं वो देखते हैं, इसका निर्माण किसने करवाया। तो दोस्तों सबसे पहले जो देखते हैं, इसको बनवाया था वीर नारायण पंवार ने। तो इसका निर्माणकर्ता कौन है दोस्तों? वीर नारायण पंवार, वीर नारायण पंवार। अब दोस्तों ये वीर नारायण पंवार कौन है दोस्तों? भोज परमार है, उसी का पुत्र है वीर नारायण। तो ये है भोज का पुत्र, भोज परमार का पुत्र, भोज परमार का पुत्र। दोस्तों जो सिवाना का दुर्ग है ये कहाँ बना हुआ है? ये दोस्तों बना हुआ है छप्पन की पहाड़ी, छप्पन की पहाड़ियाँ, छप्पन की पहाड़ियों पर दोस्तों हल्देश्वर पहाड़ी है, उसके ऊपर बना हुआ है दोस्तों। छप्पन की पहाड़ियों पे जो हल्देश्वर, हल्देश्वर पहाड़ी, उसके ऊपर बना हुआ कौन सा? सिवाना का दुर्ग। अब दोस्तों जो राजस्थान में दो छप्पन से लेके कुछ मिलता है, तो एक तो मिलता है छप्पन की पहाड़ियाँ जो है बाड़मेर में, और दोस्तों जो छप्पन का मैदान है वो माही का जो सेक्टर पड़ता है, जैसे डूंगरपुर बांसवाड़ा में जो माही नदी बहती है वो वहाँ पे जो मैदान बना हुआ है वो छप्पन का मैदान है। तो दोस्तों ये हो गया कि कहाँ इसका निर्माण और इसका किसने करवाया निर्माण। अब दोस्तों इसके जो अन्य नाम मिलते हैं, जो इसका प्राचीन नाम मिलता है वो मिलता है कुमियाना। इसका प्राचीन नाम है वो मिलता है कुमियाना, कुमियाना। ठीक है दोस्तों, ये इसका हो गया प्राचीन नाम। इसके जो अन्य नाम मिलते हैं वो देखते हैं दोस्तों। इसका जो अन्य नाम मिलता है ये मिलता है जालोर दुर्ग की कुंजी। दोस्तों हम जिस जब इसके साके पढ़ेंगे तब उसमें एक बात मैं आपको गौर करवाऊंगा कि इसमें जालोर दुर्ग की कुंजी कहने का क्या मतलब रहा, और दोस्तों जालोर में जब शाखा होगा तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। इसका दोस्तों एक मिलता है कि इसको कहते हैं मारवाड़ की संकटकालीन शरण स्थली, मारवाड़ की संकटकालीन शरण स्थली, संकटकालीन शरण स्थली। दोस्तों क्यों कहते हैं मारवाड़ की संकटकालीन शरण स्थली, तो ये जानेंगे दोस्तों हम कि यहाँ पे जो मालदेव भाग के आया था तब इस सिवाना दुर्ग में उसने शरण ली। उसके बाद में जो मालदेव का पुत्र है चंद्रसेन, वो भाग कर आते हैं, कहने का मतलब जब अधीनता स्वीकार नहीं करते हैं तो अकबर उनसे जो राज्य छीन लेगा तो चंद्रसेन भी यहीं आएंगे। उसके बाद में अजीत सिंह भी दोस्तों यहाँ पर आके रुकेंगे। दोस्तों मालदेव आएगा तो मालदेव जब मालदेव को शेरशाह सूरी हरा देगा तो सिवाना दुर्ग में भी आएगा मालदेव। दोस्तों यहाँ क्यों कहते हैं? तो यहाँ आए कौन कौन से मारवाड़ के शासक? मालदेव आए थे। और दोस्तों कौन आए थे? मालदेव के पुत्र आए थे चंद्रसेन। और दोस्तों कौन आए थे? यहाँ पर अजीत सिंह भी आए थे। ठीक है दोस्तों, तो अजीत सिंह औरंगज़ेब के समय थे तो अजीत सिंह भी आए। अब दोस्तों ये हो गया इनका जो शरण स्थली कहते हैं। और दोस्तों इसका एक नाम मिलता है खेराबाद। खेराबाद, ये खेराबाद किसने रखा दोस्तों? जब यहाँ पर पहला शाखा होगा वो अलाउद्दीन खिलजी काल में होगा और अलाउद्दीन खिलजी ये नाम रखेगा खेराबाद। दोस्तों हमने चित्तौड़ का दुर्ग पढ़ा तो उसमें उसने अपने पुत्र के नाम पर खिजराबाद उसका नाम रख दिया और यहाँ पर क्या रख रहा है? खेराबाद। दोस्तों इसको और क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है कुमट और कूट और कुमट। बाकी दोस्तों कुमियाना इसका प्राचीन नाम मिलता ही है। तो ये सब कुछ दोस्तों हो गया इनका जो प्राचीन नाम मिलता है वो सब। अब दोस्तों इसके बारे में ऐतिहासिक परिदृश्य में पढ़ते हैं कि यहाँ अंदर और क्या क्या है और इसका इसका और अंदर जो शाखा पढ़ मिलता है तो वो दोनों शाखे पढ़ेंगे कि किस किस के काल में हुए। दोस्तों जो इसका परकोटा है उसका निर्माण देख लेते हैं कि इसका परकोटा का निर्माण क्या करवाया। तो इसका परकोटा जो बनवाया था वो दोस्तों हम जब मारवाड़ का इतिहास पढ़ रहे थे तब मैंने बताया था पोखरण का दुर्ग किसने बनवाया और मेड़ता का दुर्ग आदि आदि, तो उसमें परकोटा बनवाया था इस, इस समय मालदेव ने। तो मालदेव ने इसका परकोटा बनवाया। दोस्तों ये हुआ इसका किले का। और दोस्तों अब यहाँ पढ़ते हैं कि जो शाके हुए थे दो, उन शाकों के बारे में। तो दोस्तों जो पहला शाखा होता है वो शाखा होता है अलाउद्दीन खिलजी के काल में। तो पढ़ते हैं शाके, शाखा, और शाखा होता कितने हैं? दो। दोस्तों हमने जैसलमेर का पढ़ा तो उसमें ढाई शाके हैं, जो हमने चित्तौड़ का पढ़ा उसमें तीन शाके हैं। रणथंभौर के दुर्ग में भी शाखा हुआ तो वो पढ़ा हमने। तो दोस्तों हम सीरियल वाइज पढ़ रहे हैं, तेरह सौ बारह सौ बानवे में हुआ, फिर तेरह सौ एक में हुआ जो रणथंभौर में हुआ, फिर तेरह सौ तीन में जो हुआ चित्तौड़ में। अब यहाँ पर दो शाखे हैं। तो पहला शाखा है वो दोस्तों है तेरह सौ आठ में। मैंने दोस्तों मैप बना के भी बताया था कि अलाउद्दीन खिलजी कब कब क्या कहाँ का आक्रमण करता है। तो इसमें पहला शाखा है वो है अलाउद्दीन खिलजी काल में, और है कब का दोस्तों? वो है तेरह सौ आठ का। तो पहला शाखा है वो तेरह सौ आठ का है, ये हो गया तेरह सौ आठ में। अब दोस्तों यहाँ शासक कौन है उस समय? दोस्तों यहाँ शासक है शीतल देव, या इसी का नाम मिलता है सातल देव। शीतल देव दोस्तों इसका नाम मिलता है। ये हो गया दोस्तों शीतल देव। अब दोस्तों आक्रमणकर्ता कौन है? वो है आक्रमणकर्ता वो है अलाउद्दीन खिलजी। अब दोस्तों कारण क्या बना पहले तो वो देखते हैं, और उसके बाद में अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पर किसको खरीदता है। जैसे हमने देखा था रणथंभौर में रणमल और रति रतिपाल को वो खरीद लेता है, जबकि चित्तौड़ में ऐसा कुछ नहीं होता, विश्वासघाती नहीं है चित्तौड़ में। और बाड़मेर में फिर से विश्वासघाती को खरीदता है, विश्वासघात करने वाले व्यक्ति को अपनी तरफ करता है अलाउद्दीन खिलजी। अब दोस्तों कारण क्या बना? मैंने दोस्तों जब दो, दोनों शाखे पढ़ाए थे पहले भी, जब रणथंभौर का और चित्तौड़ का शाखा पढ़ाया था, तब उसमें मैंने एक कारण इंपॉर्टेंट वो बताया था कि अकबर औरंगज़ेब को पहले तो गुजरात जाने का मार्ग यहाँ गुजरात पड़ता है तो गुजरात जाने के लिए मार्ग भी चाहिए था और यहाँ दिल्ली पड़ता है। तो इसीलिए उसने राजपूताना में आक्रमण करना शुरू किया। तो यहाँ पर है दोस्तों रणथंभौर जहाँ तेरह सौ एक में होता है और यहाँ पर दोस्तों चित्तौड़ चित्तौड़ में तेरह सौ तीन पे होता है। यहाँ पर दोस्तों सिवाना पड़ता है, यहाँ बाड़मेर में वो तेरह सौ आठ में होता है और दोस्तों जालोर में यहाँ पर है तेरह सौ ग्यारह में। तो दोस्तों ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो यही है कि गुजरात का जो उनको मार्ग चाहिए था वो इसी से प्रशस्त हो पाया था कि पहले राजपूताना को जीते। तो ये सब कुछ हो गया तो 1308 में वहाँ जाने की ज़रूरत क्या पड़ी? दोस्तों हुआ क्या कि औरंगज़ेब ने 1301 1303 के बाद में दोस्तों सीधा जालोर पे ही आक्रमण किया था। वो 1308 के करीबन हुआ था दोस्तों, सात आठ में उसने अभियान किया था जालोर पर। पर हुआ क्या, जब जालोर पे ये घेरा डालते थे तो पीछे से सिवाना वाले इनके जालोर वालों के सगे संबंधी थे, तो उन्होंने वो आक्रमण करके इनके घेरों को तोड़ देते और रसद सामग्री जालोर के दुर्ग तक पहुँचा देते। ऐसा सब कुछ चलता रहा चलता रहा। तब अलाउद्दीन खिलजी ने कहा कि ऐसा सब कुछ होने से अच्छा है हम पहले सिवाना को जीते। तो अलाउद्दीन खिलजी पहले यहाँ घेरा डाल देता है और तेरह सौ आठ में यहाँ जो शाखा होता है उसके बाद में वो जालोर जीतता है और तेरह सौ ग्यारह में तेरह सौ ग्यारह में जालोर जीतने चला जाता है। तो दोस्तों यहाँ गुजरात का मार्ग प्रशस्त हो रहा है, इसीलिए अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण कर रहा है। दोस्तों यहाँ कोई और बड़ा कारण नहीं मिलता, जबकि यहाँ पे पद्मिनी का इशू मिलता है जो चित्तौड़ में और जो रणथंभौर में मिलता है वो हमीर के काल का कि हमीर पास में भी है और सामने से शक्ति बढ़ा रहा है और सब कुछ ऐसा कारण मिलता है। अब दोस्तों यहाँ आक्रमण करने के कारण मैंने बता दिया। अब दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी यहाँ पर क्या करेगा, यहाँ पर एक भाईला पंवार, दोस्तों भाईला पंवार, भाईला पंवार नामक व्यक्ति को खरीदेगा। अब कर गया करेगा क्या दोस्तों, वही काम अलाउद्दीन खिलजी का, पहले उनका यूज करेगा उसके बाद में उनको मारा देगा। तो दोस्तों भाईला पंवार को क्या करता है कि भाईला पंवार को खरीद लेता है और यहाँ पर दोस्तों जालोर के दुर्ग में एक जैसे दुर्ग बना हुआ है उसके अंदर एक तालाब बना हुआ है, तो वो केवल एकमात्र सोर्स है दोस्तों पीने के पानी का। तो ये भाई भाईला पंवार क्या करता है, उसमें गाय का रक्त डाल देता है, गाय रक्त डाल देता है किसमें दोस्तों, इस सरोवर में जो तालाब बना हुआ उस तालाब का नाम मिलता है दोस्तों भांडेराव तालाब, भांडेराव तालाब। इस तालाब में दोस्तों क्या करता है वो गाय का रक्त डाल देता है, तो ये अशुद्ध हो जाता है और जो राजपूत शासक है वो गाय का रक्त पीते नहीं है, तो अब वो केसरिया करने के उसमें आ जाते हैं, वस्त्र दान करते हैं केसरिया का और महिलाएँ जोर से जाती है, तो ऐसा करके यहाँ पर साका होता है। तो दोस्तों यहाँ जो साका हो जाता है तो यहाँ पर दोस्तों इतना वो मिलता नहीं है कि यहाँ किसने जौहर का नेतृत्व किया है। ऐसा मिलता है कि शीतल देव जो है वो उन्होंने केसरिया का नेतृत्व किया। तो यहाँ दोस्तों साका का केसरिया का नेतृत्व किसने किया, वो शीतल शीतल देव ने किया। अब दोस्तों शीतल देव वो मैंने बताया कि वो जालोर के शासकों का सगा संबंधी है, तो ये जालोर में शासक पढ़ेंगे हम, कान्हड़ देव उसका भतीजा है दोस्तों शीतल देव। तो दोस्तों ये हुआ यहाँ का पहला शाखा। अब दोस्तों पढ़ते हैं शाखा नंबर दो। शाखा नंबर दो में कौन आक्रमण करता है और उसका क्या रीजन रहता है तो वो भी देखते हैं। शाखा नंबर दो होगा वो दोस्तों होगा पंद्रह सौ उनसाठ में, और इस समय जो शासक है वो है कल्ला राय मलोत। शासक है दोस्तों कल्ला राय मलोत। और दोस्तों इसका नाम मिलता है कल्याणमल भी इसका नाम मिलता है। तो दोस्तों ये है यहाँ का बाड़मेर का शासक कल्याण सिंह, इसका नाम मिलता है दोस्तों अन्य। तो ये दोस्तों हो गया यहाँ का। और इस समय जो आक्रमण करेगा वो दोस्तों करेगा अकबर। और अकबर पंद्रह में आक्रमण करेगा दोस्तों। पंद्रह सौ छप्पन में हुमायूं की मृत्यु हो जाएगी, उसके बाद में शासक बनेगा अकबर। तो पंद्रह सौ उनसाठ में रुख करेगा इधर और कहने का मतलब यहाँ पर शाखा होगा। और आक्रमण करता कौन है दोस्तों? वो है आक्रमणकर्ता, और ये कौन है साहब? अकबर। तो अकबर ने यहाँ पर आक्रमण किया और शाखा हुआ। दोस्तों अकबर की तरफ से सेनापति आते थे, तो यहाँ पर जो सेनापति आता है आक्रमण आक्रमण करता तो अकबर की तरफ की तरफ से था, सेना अकबर की थी। तो यहाँ पर जो सेनापति आता है जो आक्रमण करने, वो आता है मोटा राजा उदय सिंह। मोटा राजा उदय सिंह। और दोस्तों मोटा राजा उदय सिंह है कौन? तो मोटा राजा उदय सिंह है दोस्तों मारवाड़ का शासक। मारवाड़ का शासक बनेगा बाद में, तो ये आएगा इसकी तरफ से, अकबर की तरफ से। तो ये हुआ दोस्तों यहाँ का जो दो शाखे हुए। अब दोस्तों यहाँ का एक इंपॉर्टेंट बता देता हूँ दोस्तों, यहाँ पर जब जयनारायण व्यास है उनको भी बंदी बनाकर रखा जाएगा। जयनारायण व्यास दोस्तों प्रजामंडल आंदोलनों में इनमें सक्रिय रहेंगे, तो जयनारायण व्यास को एक बार यहाँ पर बंदी बनाकर रखा जाएगा। जयनारायण व्यास दोस्तों मारवाड़ में लोकप्रिय हुए जयनारायण व्यास, और इनकी उपाधि मिलती है, वो भी बता देता हूँ, को बंदी बनाया गया। ठीक है दोस्तों, और जो इनकी उपाधि मिलती है इनको कहा जाता है शेर राजस्थान। ठीक है दोस्तों, ये भी याद रखना कि किसकी क्या उपाधि है, तो इस इनकी उपाधि है शेर ए राजस्थान। तो दोस्तों ये हुआ सिवाना दुर्ग। तो हमने पहले पढ़ा दोस्तों बा, बाड़मेर का पहला किला। अब दोस्तों हम शुरू करेंगे बाड़मेर में जो दूसरा किला है वो छोटा सा दुर्ग है दोस्तों, इतना इंपॉर्टेंट भी नहीं मिलता, उसका कोई योगदान भी नहीं है, तो छोटा सा दुर्ग है वो यहीं पे पढ़ लेते हैं। उस दुर्ग का नाम है कोटड़ा का दुर्ग। तो शुरू करते हैं दोस्तों कोटड़ा का दुर्ग, यहीं पे कर देता हूँ दोस्तों कोटड़ा दुर्ग। कोटड़ा दुर्ग ये दूसरा किला है कहाँ का? बाड़मेर का। दोस्तों जो किराड़ू कोटड़ा का दुर्ग है वो दोस्तों है बाड़मेर के अंदर। और दोस्तों जो यहाँ पर माना जाता है इसका जो मिलता है यहाँ पर दोस्तों एक सरगला कुआँ है। दोस्तों छोटा मोटा किला है तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, तो सरगला कुआँ है। और दोस्तों जो ये है कि ये जैन संप्रदाय की नगरी थी, कि जो कोटड़ा था वो जैनों की जैन जैन धर्म की नगरी थी, जैन धर्म की नगरी। दोस्तों जैनों का अधिकतर विस्तार गुजरात और राजस्थान में हुआ है। और दोस्तों हम इनके जो मंदिर पढ़ेंगे वो भी पढ़ेंगे। तो कोटड़ा दुर्ग है कहाँ पर दोस्तों? बाड़मेर में। और बाड़मेर में शिव तहसील है, वहां पर है दोस्तों, शिव तहसील के अंदर कोटड़ा दुर्ग है। अब दोस्तों एक चीज मैं यहाँ बताना भूल गया था, जो अलाउद्दीन खिलजी आक्रमण करता है तब वो बाद में इनको जब शाखा हो जाता है तो बाद में यह किलेदार नियुक्त करके जाता है, वो नियुक्त करके जाता है कमालुद्दीन गुर्ग को। कमालुद्दीन गुर्ग। ये क्या बनता है दोस्तों? किलेदार। कब दोस्तों? साका होने के बाद ये किलेदार बनता है। तो ये है किलेदार। दोस्तों ये हो गया बाड़मेर का जो किला मिलता है वो। अब दोस्तों हम शुरू करेंगे, वो करेंगे जालोर का। दोस्तों सीरियल वाइज चल रहे हैं, यहाँ पर 1308 में साका हुआ, उसके बाद में 1311 का पढ़ेंगे। अब 1311 में क्या होगा तो वो पढ़ेंगे। तो पहले तो डिस्ट्रिक्ट चेंज होगा, तो डिस्ट्रिक्ट चेंज करते हैं पहले कि डिस्ट्रिक्ट कौन आ गया, डिस्ट्रिक्ट आ गया जालोर, तो जिला आ गया जालोर। और जालोर में जो किले पढ़ते हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। तो दोस्तों जालोर का किला है, जो पहले जालोर का ही किला है तो वो पढ़ते हैं। तो आ गया दोस्तों जालोर का दुर्ग। दोस्तों पहले देखते हैं जालोर दुर्ग किसने बनवाया, क्या क्या इसके अंदर है। तो जालोर दुर्ग, तो, तो जालोर के जालोर दुर्ग के अंदर, जालोर दुर्ग जालोर के अंदर है। अब दोस्तों बनवाया किसने था, तो पहले बनवाया था वो देखते हैं। तो बनवाया था दोस्तों परमार शासक है, परमार शासक धारावर्ष ने। ठीक है दोस्तों, परमार शासक धारावर्ष ने इसको, इसका निर्माण करवाया। अब दोस्तों इसके अन्य नाम मिलते हैं वो देखते हैं। तो पहले दोस्तों ये कहाँ बना हुआ है, तो ये बना हुआ दोस्तों स्वर्णगिरी पहाड़ी पर, स्वर्णगिरी पहाड़ी पर निर्मित, पहाड़ी पर, स्वर्णगिरी पहाड़ी पर। दोस्तों स्वर्णगिरी पहाड़ी पर होने के कारण इसका नाम जो मिलता है वो बनता है स्वर्णगढ़, स्वर्णगढ़। अब दोस्तों एक मिलता है सोनार का किला, वो दोस्तों जैसलमेर का किला है। और इसके जो अन्य नाम मिलते हैं वो देखते हैं। इसका एक अन्य नाम मिलता है दोस्तों सोनलगढ़, सोनलगढ़। एक मिलता है इसका दोस्तों कनकांचल, कनकांचल। एक दोस्तों इसका नाम मिलता है वो मिलता है सोहनगढ़। दोस्तों ये अलग अलग इतिहासकारों के अलग अलग नाम है। एक इसका नाम स्वर्णगिरी पहाड़ी पर है तो इसका नाम सोनगिरी भी मिलता है, सोनगिरी। इसका एक मिलता है जो दोस्तों जलालाबाद, जलालाबाद। अब दोस्तों जलालाबाद किसने किया, वो किया था अलाउद्दीन खिलजी ने, क्योंकि यहाँ पर भी आक्रमण किसने किया था, वो किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। यहाँ पर दोस्तों एक ही शाखा होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हुआ यहाँ के अन्य नाम, तो ये हो गए इसके अन्य से नाम। अब दोस्तों इसके अंदर क्या क्या मिलता है वो पढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ सबसे पहले मिलता है वो देखते हैं, यहाँ मिलता है दोस्तों एक नटनी की छतरी, नटनी की छतरी। दोस्तों नटनी का चबूतरा मिलेगा, वो मिलेगा पिछोला झील में। यहाँ पर गलकी नामक एक नटनी थी दोस्तों, उसका ये होता है कि वो रस्सी पे चलती है, राणा लाखा के काल की बात है। तो वो आधा राजा then, राज्य देने के लिए तैयार हो जाते हैं कि पिछोला झील को अगर वो नटनी पार कर लेगी तो वो उसका आधा राज्य दे देंगे। वो आधी आधा आधी रस्सी पे चल भी जाती है, पिछोला झील पार होने वाली होती है, तब तक लाखा के सरदार उस रस्सी को काट देते हैं और नटनी पिछोला झील के अंदर मर जाती है। वहाँ पर उसका चबूतरा बना हुआ, तो नटनी का चबूतरा हमारा। अब दोस्तों यहाँ पर मिलती है एक वीरमदेव की चौकी। दोस्तों वीरमदेव कौन है उनके बारे में जानेंगे। तो वीरमदेव की चौकी कहाँ है? वो दोस्तों है जालोर दुर्ग में। यहाँ पर मिलते हैं दोस्तों एक दैया स्तंभ। दैया स्तंभ दोस्तों, दैया स्तंभ के बारे में भी, दैया कौन था उसके बारे में देखेंगे, स्तंभ बनाने का क्या रीजन रहा। तो एक यहाँ पर मिलता है दोस्तों मान सिंह महल, मान सिंह महल। और क्या मिलते हैं वो भी देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे दोस्तों मलिक शाह की दरगाह है, मलिक शाह की दरगाह है दोस्तों। यहीं पे अलाउद्दीन खिलजी की वो है, उसे कहते हैं मस्जिद, तो उसका नाम है अलाही मस्जिद, अलाही मस्जिद। तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने जीतने के बाद बनवाई थी, तो अलाही मस्जिद है। अब दोस्तों यहाँ जैनियों के तीन मंदिर है, तो जैन धर्म के तीन मंदिर, और जैन धर्म के तीन मंदिर है दोस्तों, उनमें से एक पार्श्वनाथ का मंदिर सबसे भव्य है, तो वो भी देखते हैं। तो पार्श्वनाथ मंदिर है यहाँ पे एक पार्श्वनाथ मंदिर, वो दोस्तों भव्य और बड़ा है दोस्तों। पार्श्वनाथ मंदिर इनमें से सबसे बड़ा है। यहाँ दोस्तों एक कीर्ति स्तंभ मिलता है, और वो कीर्ति स्तंभ दोस्तों वो है प्रतिहार कालीन। तो कीर्ति स्तंभ, कीर्ति स्तंभ वो किस काल का है दोस्तों? वो है प्रतिहार नहीं दोस्तों, परमार काल का। दोस्तों परमार काल का है कौन सा? कीर्ति स्तंभ। अब दोस्तों यहाँ पर एक जो मिलता है वो मिलता है कि यहाँ पर जोगमाया का मंदिर है दोस्तों। जो माता जी है यहाँ पर वो जोगमाया है, तो जोगमाया का मंदिर भी यहाँ पर मिलता है दोस्तों। यहाँ पर एक सबसे बड़ा मिलता है, वो मिलता है एक तोपखाना मस्जिद है यहाँ पर दोस्तों। तोपखाना मस्जिद क्या है उसके बारे में जानते हैं कि ये क्या है, क्या थी तोपखाना मस्जिद। अब दोस्तों तोपखाना मस्जिद थी, मस्जिद है दोस्तों। वहां पर पहले एक भोज के काल की एक संस्कृत पाठशाला थी, उस संस्कृत पाठशाला को तोड़कर दोस्तों वहां पर क्या बनाया गया? तोपखाना मस्जिद। तो संस्कृत पाठशाला को तोड़कर, और वो पाठशाला किसकी थी दोस्तों? भोज के काल की थी। पाठशाला को तोड़कर किसका निर्माण किया गया दोस्तों? वो किया गया तोपखाना मस्जिद का। जब अलाउद्दीन खिलजी का यहाँ पर आधिपत्य हो जाएगा तो दोस्तों वो ऐसे काम करेगा, इनको तोड़ देगा। तो ये सब कुछ दोस्तों इसके बारे में मिलता है कि यहाँ यहाँ क्या मिला, तो वो देखते हैं दोस्तों। इसके बारे में कहा जाता है कि किलो अणखनो यूं यूं कहे आऊ कला राठौड़, मो सिर उतरे मेहणो तो सिर बंदे मोड़। तो दोस्तों इस कैटेगरी का लेके इसको रचाया गया है। तो दोस्तों ये मिलता है जालोर दुर्ग के बारे में, यहाँ के स्थापत्य में जो मिला वो। अब दोस्तों यहाँ पे जो शाखा होता है उसके बारे में जानते हैं, तो शाखे के बारे में जानते हैं दोस्तों। और इसके बारे में यहाँ पर किसको नज़रबंद रखा गया, वहाँ पे देखा था हमने सिवाना में वो जयनारायण व्यास को, यहाँ पर तीन चार जनों को और को नज़रबंद रखा जाएगा, उनके बारे में भी जानेंगे। उससे पहले देख, देखते हैं दोस्तों शाखा। तो दोस्तों शाके में वही कारण है दोस्तों गुजरात का, गुजरात का मार्ग। तो शाखा हुआ होता कब है? तेरह सौ ग्यारह में। और दोस्तों यहाँ जो शासक रहता है वो रहता है शासक तो है दोस्तों कानड़ देव।
कान्हड़ देव। और दोस्तों उनका जो पुत्र मिलता है वो राजकुमार है, वो है वीरमदेव। तो दोस्तों हमने देखा था कि वीरमदेव का क्या मिलता है यहाँ पर चौकी, तो वो वीरमदेव की चौकी ये रही दोस्तों। और ये वो किसकी है दोस्तों, वो पुत्र किसके है, कान्हड़ देव। और इनका कान्हड़ देव का भतीजा कौन सा, शीतल देव। वो दोस्तों कहाँ है, सिवाना में। तो दोस्तों यहाँ पर घेरा लगाया था लगभग तेरह सात आठ के अंदर, तो सिवाना वाले इनको परेशान करते थे। अब दोस्तों जब यहाँ से हटाकर सिवाना वाला को जीत लिया, उसके बाद में वहां भी आधिपत्य हो गया। अब यहाँ पर आएगा कौन, अलाउद्दीन खिलजी। रीजन क्या मिलता है दोस्तों, रीजन ये मिलता है कि गुजरात का मार्ग चाहिए। अब दोस्तों गुजरात का मार्ग चाहिए, उसके अलावा एक रीजन इतिहासकार मानते हैं, वो मानते हैं कि वीरमदेव एक बार अलाउद्दीन के दरबार में गए थे, तो उनकी पुत्री मिलती है फिरोजा, तो उनसे विवाह की जिद करते हैं, फिरोजा विवाह की जिद करते हैं वीरमदेव से, जबकि वीरमदेव ये ये नहीं होता कि वीरमदेव उनसे शादी नहीं करना चाहते, क्योंकि वीरमदेव राजपूत है और वो मुस्लिम थी। तो अलाउद्दीन खिलजी को फिरोजा की ये बात पता पड़ती है, तो अलाउद्दीन खिलजी वीरमदेव को कहते हैं, तो वीरमदेव कहते हैं मैं नहीं कर, नहीं, मैं, मेरे को शादी नहीं, मैं शादी नहीं कर सकता उनसे, और वो जालोर आ जाते हैं। तो उसके बाद में दोस्तों होता क्या है कि अलाउद्दीन खिलजी एक सेना भेजता है और वहाँ पे वीरमदेव की दासी को सेनापति बना के भेजता है। होता क्या है दोस्तों कि युद्ध में हार जाएंगे ये और वीरमदेव का सर कटा हुआ लेके कौन जाएंगे, वो दासी। उसके बाद में क्या हो जाएगा दोस्तों, जब फिरोजा उसको देखेगी तो फिरोजा भी उसके साथ मर जाएगी। अब दोस्तों हुआ क्या, माना यह जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी ने आक्रमण किया, तो रीजन ये रहा कि उसकी दासी को भेजा, उसके बाद में वीरमदेव की मृत्यु हो गई, ये वो। बाकी दोस्तों जो इतिहास अधिकतर इतिहासकार मानते हैं वो मानते हैं अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ घेरा डाला, उसके बाद में दोस्तों उनके उनको विश्वासघाती मिला, वो विश्वासघाती मिला, विश्वासघाती, और विश्वासघाती कौन था, वो था दोस्तों दैया सरदार बीका, दैया बीका। ये कौन था दोस्तों, विश्वासघाती। अब दोस्तों ये अंदर भेद बता देगा किले के, और किले पे अधिकार किसका हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी। अब दोस्तों यहाँ पर जो किलेदार नियुक्त करेगा वो अलाउद्दीन खिलजी किलेदार नियुक्त करेगा, वो करेगा कमालुद्दीन गुर्ग को। दोस्तों कमालुद्दीन गुर्ग को दो में कर चुका है वो दोस्तों, वो कर चुका है दोस्तों, एक तो किया था सिवाना में और एक किया क्या, एक कहाँ किया है दोस्तों, वो किया है जालोर में। तो दोस्तों ये हो गया दोस्तों जालोर के दुर्ग का। अब दोस्तों हसन निजामी इसके बारे में बोलते हैं कि ये दुर्ग अभेद है, और दोस्तों इसके सामने एक पहाड़ी है जहाँ पर जालंधर भूमि, जालंधर नाथ की तपोभूमि है, वहाँ पे दोस्तों एक सूर्य मंदिर बना हुआ है। तो ये सब कुछ दोस्तों हम आर्ट एंड कल्चर में और पढ़ेंगे कि कौन कौन से मंदिर मिलते हैं उसके बारे में। अब दोस्तों मैंने एक बताया था कि जो अलाउद्दीन खिलजी के का हुए थे आक्रमण उनके बारे में, और जो विश्वासघाती थे वो बता देता हूँ दोस्तों एक बार। तो पहले में रणथंभौर में मिलते हैं, वो मिलते हैं रणमल और रतिपाल, रणमल व रतिपाल। अब दोस्तों जो हम पढ़ेंगे उसके बाद में आगे, अगले दुर्ग पढ़ेंगे तो उनमें अलाउद्दीन खिलजी का इतना नहीं मिलेगा। अलाउद्दीन खिलजी के राजपूताने में जो आक्रमण है वो पढ़ लिए हमने दोस्तों। एक दो रणमल और रतिमाल ये तेरह सौ एक में मिलेंगे, वो मिलेंगे रणथंभौर में। तो दोस्तों मैं आर लिख देता हूँ यहाँ पे रणथंभौर। चित्तौड़ में दोस्तों कोई नहीं मिलेगा, चित्तौड़ वाले शान शान बान से लड़े, आन बान से लड़े। और दोस्तों तेरह सौ आठ में जो हुआ सिवाना में, सिवाना में मिला सिवाना का यहाँ लिख देता हूँ मैं दोस्तों एस। और दोस्तों जो सिवाना में मिलता है वो मिलता है भाईला पंवार। तो भाईला पंवार ये दोस्तों कहाँ है? सिवाना में। और दोस्तों जो 1311 में हुआ वो 1311 में दोस्तों हुआ जालोर में। तो जालोर का जे लिख देता हूँ। और यहाँ पर कौन मिलता है दोस्तों? दैया सरदार बीका। दोस्तों अलाउद्दीन खिलजी की यही नीति है कि पहले वो लोगों को खरीदता है और बाद में दोस्तों इनको मरवा देगा। रणमल रतिपाल को ये, ये करके मरवाएगा, जब तुम स्वामी के भक्त नहीं हो चुके तो मेरे क्या भक्त होगे, बाद में तुम कहीं और बिक जाओगे तो मेरा साम्राज्य का नाश कर दोगे। तो रणमल और रतिपाल को ऐसे लटका दिया और बाद में दोस्तों इनकी दोनों की भी मौत मौत के घाट उतार देता है कौन? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी की लौ और रक्त की नीति है दोस्तों। ये दोस्तों मिलते हैं यहाँ पर जो विश्वासघाती हैं वो। और दोस्तों एक और जान लेते हैं कि दोस्तों यहाँ पे वो किलेदार किन किन को नियुक्त करता है। तो दोस्तों चित्तौड़ में जो किलेदार नियुक्त करेगा दोस्तों वो करेगा इन, इसका पुत्र है खिजर का, और उसी के नाम पर दोस्तों करेगा खिजराबाद। और दोस्तों जो वहां पर सिवाना में जो किलेदार नियुक्त करेगा वो करेगा दोस्तों उसके कमालुद्दीन गुर्ग को। और दोस्तों सिवाना के दुर्ग को नाम करेगा खैराबाद। और दोस्तों यहाँ पर जालोर दुर्ग में बता देता हूँ, जब यहाँ पर हो जाएगा तो दुर्ग का नाम चेंज करके क्या करेगा वो दोस्तों? जलालाबाद। तो जलालाबाद किसका नाम करेगा? अलाउद्दीन खिलजी जालोर के दुर्ग को। तो याद भी रखिएगा दोस्तों, जैसे जलालाबाद और जैसे जालोर, वहां पर खिजर खा को दिया तो खिजराबाद और एक खैराबाद याद रखना वो सिवाना के लिए दोस्तों। तो ये हुआ दोस्तों आज के दो जालोर जिला और सिवाना जिला। बाकी दोस्तों हम पढ़ेंगे कल, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल super 7 को दोस्तों सब्सक्राइब करें।